नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की जो आपका पटवारी का, ग्राम सचिव का, महिला सुपरवाइज़र का, एक्साइज इंस्पेक्टर वगैरह का, ग्रेजुएट लेवल का जो सुपरवाइज़र है, ग्राम सचिव वगैरह का, तो इन परीक्षाओं के लिए क्या सिलेबस आपका आने वाला है। जो सीईटी की परीक्षा होगी, सेकंड पेपर जो मेंस कह सकते हैं आप, मेंस जो होगा उसका टाइम टेबल भी, जो शेड्यूल है उसका एग्जाम का, वो भी आ चुका है। तो इस वीडियो में हम डिटेल में सिलेबस है, ऑफिशियल सिलेबस है, वो बताने वाले हैं आपको। तो चलिए हमारे साथ जो सफ़र है इसका सिलेबस का वो हम देख लेते हैं कि क्या सिलेबस है वो आने वाला है, डिटेल में आपको बताएंगे। तो देखिए, जो ग्रेजुएट लेवल की एग्ज़ाम होंगे आपके, सीजीएल आप इसको बोल सकते हैं, और जो कॉमन ग्रेजुएट लेवल के एग्ज़ाम है, कोई भी एग्ज़ाम छप्पन नंबर ग्रुप है जो, जिसमें आपके ग्राम सचिव है, पटवारी है, कैनाल पटवारी है, जो आपकी महिला सुपरवाइज़र है ग्रेजुएट लेवल वगैरह की, तो ये एग्ज़ाम्स हैं जो आने वाले हैं, तो उसमें क्या सिलेबस आपका रहने वाला है। तो आपने अभी तक देखा है कि भी जो दूसरे पेपर्स हैं, जैसे अभी दूसरे ग्रुप्स अट्ठावन ग्रुप आपके बनाए हुए हैं, सभी ग्रुप्स में बीस नंबर और दस नंबर है जो ये आने वाले हैं। सभी में बीस नंबर है, जो बीस क्वेश्चन है, सौ क्वेश्चन आपके आएंगे, तो उनमें से बीस क्वेश्चन है जो इस पे जनरल अवेयरनेस है, रीजनिंग है, मैथमेटिक्स, साइंस है, history include Haryana related history, current affair, literature, geography, civics, environment, culture etcetera है जो जो आपका पेपर वन आया था, इसमें वो पेपर में वन में जो सिलेबस रहा था लगभग उसको बीस परसेंट वेटेज है वो दी गई है, ठीक है। और इसके साथ इसमें इंक्लूड किया गया दस नंबर है, दस क्वेश्चन है जो आएंगे वो आएंगे कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी से, जो टर्मिनोलॉजी वगैरह है कंप्यूटर से, फंडामेंटल है, उसके वर्ड सॉफ्टवेयर है, एक्सेल सॉफ्टवेयर है, पावर पॉइंट है, उसको यूज़ कैसे करना है, कि कंट्रोल पी का क्या फंक्शन है, कंट्रोल एक्स का क्या फंक्शन है, जो ऊपर आपकी रिव्यू की टैग, जैसे आपके ऊपर टैग लाइन वगैरह दी गई हैं, तो उनमें कौन सी टास्क बार में क्या क्या फीचर्स हैं, तो उसके उनके ऊपर है जो क्वेश्चन है वो आएंगे। वेब ब्राउजिंग है, कम्युनिकेशन ईमेल है, वेब ब्राउजिंग है, ईमेल वगैरह में जैसे बीसीसी का मतलब पूछ लेगा, बीसीसी क्या है, कार्बन कॉपी वगैरह क्या है, सीसी क्या है, तो ये चीज़ें हैं दस नंबर में इसमें पूछी जाएंगी, ठीक है। तो आप ये जो आपका है, ये तो जो आपने पहले पढ़ चुके हैं, सारा का सारा आप पहले कर चुके हैं, तो वही आने वाला है इसमें जो बीस नंबर दिए गए हैं, और दस नंबर आपके जो आएंगे ये कंप्यूटर से रिलेटेड आएगा। जो मेन आपका अभी आएगा सिलेबस जो आएगा सत्तर नंबर, जो सत्तर क्वेश्चन आएंगे, सब्जेक्ट रिलेटेड सिलेबस है जो, उसमें एक टॉपिक नहीं है, उसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं वो दिए गए हैं, वो आपकी ग्रेजुएशन के हिसाब से दिए गए हैं। तो इस वीडियो में वो उसी के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। ये बेसिक आपको हमने बता दिया है। तो इसमें जो पहला रहने वाला है, हम इसमें ये भी बताएंगे जो कॉमन आपका तीस क्वेश्चन है आपके ऊपर हो चुके हैं कि भी तीस क्वेश्चन दस कंप्यूटर उसके आएंगे। अभी आगे जो सत्तर क्वेश्चन बचे हुए हैं, ये इसमें कौन से वेटेज कितनी किसको मिलेगी, तो इस वीडियो में बताने वाले। तो ये देखिए हमारे साथ जो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग है, तो इसमें टॉपिक है जो आपका बैंकिंग लेवल का रहने वाला है। किस लेवल का? बैंकिंग का। जैसे बैंकिंग में पूछे जाते हैं क्वेश्चन, क्योंकि ग्रेजुएशन लेवल के हैं, जो सीजीएल का ग्रेजुएट बंदा है वो इसको एग्जाम दे रहा है, ये सारे के सारे ग्रेजुएट वाला, तो उनके लिए जो सिलेबस निर्धारित किया है, तो इसमें जो बैंकिंग लेवल की जीके आपकी रीजनिंग है वो आने वाली है वर्बल नॉन वर्बल टाइप में। तो इसमें क्या क्या आएगा, इसमें जो एनालॉजीज वगैरह है, प्रॉब्लम सॉल्विंग है, एनालिसिस है, डिसीजन मेकिंग है, आ, जो आपका है सिंपल नंबर क्लासिफिकेशन है, नंबर सीरीज है, कोडिंग डिकोडिंग है, जो आपकी data date and city matching है, आपका इमोशनल इंटेलिजेंस है, क्रिटिकल थिंकिंग थिंकिंग है, सोशल इंटेलिजेंस है, सिलोजियम है, रीजनिंग है, ये आपके हैं क्वेश्चन हैं, इसमें पूछे जाएंगे इसके अंदर जो आपकी जनरल इंटेलिजेंस है, रीजनिंग है। और इसका जो वेटेज हम मान के चल रहे हैं वो वेटेज रहेगा दस नंबर है, दस नंबर इसके रीजनिंग के आपके रहने वाले हैं। तो इसमें जो टॉपिक्स आपके दिए रखे हैं ये डिटेल में भी आपको पता चल जाएगा। तो इस वीडियो में हम आपका जो सिलेबस का पैटर्न है, किस टॉपिक से कितना पूछा जाएगा वो इसमें बताने वाले हैं। तो ये आपका बैंकिंग लेवल का आएगा। बैंकिंग की जिन्होंने आपकी तैयारी कर रखी है, बैंकिंग की तैयारी आप कर रहे हैं तो बैंकिंग वाली को किताब वगैरह है तो उससे आप इसको पढ़ सकते हैं। आगे है जनरल अवेयरनेस का। जनरल अवेयरनेस जो बेसिक थी आपकी, जो पहले पेपर में आ चुकी है फर्स्ट पेपर में, वो ऊपर वाले बीस में आ गई है। अभी आगे इसमें जनरल अवेयरनेस में जी किसको प्रेफरेंस वगैरह दी गई है वो इसमें देखने वाले हैं। तो इसमें जो प्रेफरेंस दी गई है वो दी गई है आपकी करंट इवेंट्स को लेके। किसको लेके? करंट इवेंट की जो नॉलेज आपकी आस पड़ोस में जो चीज़ें घटित हो रही हैं, आपकी सोसाइटी में जो चीज़ें घटित हो रही हैं, उनकी नॉलेज है टेस्ट करनी होती है आपकी। जैसे पहले इंटरव्यू वगैरह में क्वेश्चन आपके पूछे जाते थे कि भी जो आपके एनवायरनमेंट से रिलेटेड है तो इंटरव्यू में वैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें जो आपके करंट इवेंट्स वगैरह हैं, करंट अफेयर से रिलेटेड, वो इसमें जनरल अवेयरनेस में पूछे जाएंगे। और जो इसमें कुछ क्वेश्चन है उससे भी रिलेटेड रहेंगे कि भी जो है आ, इंडिया है या फिर इसके नेबर कंट्रीज़ हैं, उनकी history, culture, basic basic questions हैं, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक सीन है, जनरल पॉलिसीज़ है, साइंटिफिक रिसर्च है, इन जो आपके किसके कॉरेस्पॉन्डेंस में, इंडिया के कॉरेस्पॉन्डेंस में जो इसका जो मैच होती चीज़ें हैं वो इसमें पूछी जाएंगी। जैसे करेंसी वगैरह है, हिस्ट्री वगैरह कब आज़ाद हुआ था, भारत का क्या योगदान उसमें रहा था, उसका कल्चर वगैरह कैसा है, ज्योग्राफी वगैरह क्या है वहाँ की, तो ये जो चीज़ें हैं वो इसमें पूछी जा सकती हैं। साइंटिफिक रिसर्च वगैरह है उसके ऊपर जो इंडिया में साइंटिफिक रिसर्च हो रही है अभी, उनके ऊपर क्वेश्चन है पूछे जाएंगे। तो इसको हम प्रेफरेंस दे रहे हैं आठ नंबर की, जो इस तरह के क्वेश्चन है पूछे जाएंगे, ठीक है। और आगे दूसरा इसी का जनरल अवेयरनेस का सब टॉपिक बना रखा है, Indian introduction to Indian constitution.
तो इसमें प्रीएम्बल है उसका, फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं, जो है ट्रैफिक रूल्स हैं, ट्रैफिक साइंस हैं, penalty for violating violating traffic rules हैं, फर्स्ट एड है, सेफ्टी प्रिकॉशन है, ऑक्यूपेशनल हेल्थ वेलफेयर स्कीम्स जो गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा ने चला रखी है, जितनी भी स्कीम्स हैं वेलफेयर स्कीम्स, उनके ऊपर क्वेश्चन आएगा। तो इसकी जो वेटेज हम कह रहे हैं वो आएगी दो, दो क्वेश्चन है इसके ऊपर देखने को मिलेंगे। आठ क्वेश्चन आपको जनरल अवेयरनेस वगैरह है इसके क्वेश्चन देखने को आपको मिलेंगे। तो आप इसको जो है पढ़ सकते हैं। जो करंट इवेंट्स की जो कॉपी बुक्स आपके आती है करंट अफेयर्स की, मंथली वाइज करंट अफेयर्स हैं, वो आप इसमें देखें। और जो आपकी इंडिया से रिलेटेड हैं और जो नेबर कंट्रीज़ हैं आपके आसपास की, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, अफगानिस्तान है, जो है भूटान है, ये चीज़ें हैं, ये आप उनको देख के उनकी चीज़ों के बारे में पढ़ें। आगे क्वांट एप्टीट्यूड है जो, यानी कि मैथ है, जो मैथ का जो क्वेश्चन है, क्या किस तरह के क्वेश्चन से रहने वाले हैं मैथ के, और ये जो लेवल रहेगा मैथ का, ये मैथ का लेवल रहेगा सीजीएल लेवल का। जो सीजीएल की परीक्षा आपने दी है एसएससी सीजीएल की, उस लेवल का क्वांट है ये रहने वाला है। तो इसमें क्या रहेगा, इसमें जो आपके रेशो प्रोपोर्शन है, स्क्वायर रूट्स है, एवरेज इंटरेस्ट प्रॉफिट लॉस है, पार्टनरशिप है, मिक्सर एंड एलिगेशन है, टाइम एंड डिस्टेंस है, टाइम एंड वर्क है, एल्जेब्रा से रिलेटेड है, ग्राफ्स लीनियर इक्वेशन है, ट्रायंगल है, और जो है सिमिलर सर्कल है, टेंजेंट एंगल है, कॉमन टेंजेंट है, जो ट्रायंगल क्वाड्रिलेटरल है, पॉलीगॉन है, जो है राइट प्रिज्म वगैरह है, कम्प्लीमेंट्री एंगल है, हाइट है, पाई चार्ट है, बार डायग्राम है, पाई चार्ट वगैरह है, ये चीज़ें हैं इसमें पूछी गई हैं। और ये जो लेवल रहेगा ये रहेगा आपका टेंथ लेवल का, जो टेंथ क्लास तक का मैथ आपका टेंथ में सारी चीज़ें हैं आ जाती हैं, जो रेशियो प्रोपोर्शन वगैरह ये टेंथ स्टैंडर्ड का रहेगा। बाकी चीज़ें हैं ग्रेजुएशन लेवल की, जितने भी टॉपिक्स आपके वो ग्रेजुएशन लेवल के रहेंगे, लेकिन जो क्वांट एप्टीट्यूड है ये टेंथ लेवल का रहेगा। लेकिन जो इसकी लेवल ऑफ डिफिकल्टी है वो इंक्रीज हो जाएगी आपकी, लेवल ऑफ डिफिकल्टी है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। जो बारहवीं तक का है उसका लेवल ऑफ डिफिकल्टी थोड़ी सी कम रहेगी, आ, लेकिन जो सिलेबस जो पेपर टॉपिक्स वगैरह हैं ये दसवीं तक ही इसमें रहेंगे, दसवीं तक उसमें बारहवीं वाले में भी रहेंगे, लेकिन लेवल ऑफ डिफिकल्टी वो इंक्रीज इसमें हो जाएगी। तो ये इसमें कह सकते हैं कि ज्योमेट्री है, ट्रिग्नोमेट्री वगैरह उसके ऊपर ज़्यादा फोकस है इसमें किया गया है। ये तो आपने पहले भी पढ़े हैं, जो पहले वाला पेपर रहा था, रेशो प्रोपोर्शन है, परसेंटेज वगैरह है, एवरेज है, इंटरेस्ट प्रॉफिट वगैरह है, डेसिमल वगैरह है, लॉस है, हाँ, तो ये चीज़ें आपने पहले पेपर फर्स्ट पेपर तैयार किया था उसके लिए भी किया था, तो ये इस पर आपको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। तो जो ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है आपको वो है इस पर सर्कल कोड्स है, ट्रायंगल एंड इट्स जो वेरियस काइंड ऑफ सेंटर हैं, क्वाड्रिलेटरल है, राइट सर्कुलर कोन है, सिलेंडर है, स्फेयर है, हेमिस्फेयर है, जो ये चीज़ें हैं जो बाकी की नीचे वाली चीज़ें इसके ऊपर आपको वर्क करने की आवश्यकता है। तो क्यों आपको वर्क उसी पे ज़्यादा टाइम उस पर स्पेंड करना आपको, जिस पे आपकी कम, जो जिसकी आपने तैयारी नहीं की, क्योंकि ऊपर वाले की आपने तैयारी पहले कर चुकी है।
तो नीचे वाले की नहीं की है तो नीचे वाले की तैयारी आपको ज़्यादा ध्यान लगा के वो करनी है। तो इसकी जो वेटेज है ये भी आएगा दस नंबर का, दस परसेंट है जो इसके आएंगे। आगे हमारा हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज का, हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज आपके जो क्वेश्चंस वगैरह पहले आए थे, संज्ञा संधि है, जो सर्वनाम वगैरह है, जो से रिलेटेड व्याकरण से संबंधित थी, वो आपके पहले पूछे जा चुके हैं। तो इसमें जो पूछे जाने की आवश्यकता है, जो पूछेगा इसमें हिंदी और इंग्लिश में जो कंप्रीहेंशन पैसेज वगैरह वो आएगा। इसमें आपकी राइटिंग एबिलिटी है, हिंदी इंग्लिश टर्म है जो ऑफिस वगैरह में यूज़ की जाती हैं, ट्रांस जो जो है ट्रांसलेशन वगैरह है वो पूछी जाती है, वो इसमें पूछने की संभावना है, जो कॉम्प्रीहेंशन वगैरह आएगा। तो इसमें जो वेटेज मान के चल रहे हैं पाँच से दस नंबर हैं, जो इसमें पाँच पाँच नंबर, पाँच हिंदी के पाँच इंग्लिश के, वो आएंगे। जो आपके कॉम्प्रिहेंशन से रिलेटेड कॉम्प्रिहेंशन दे देगा, उसी में से क्वेश्चन आपके जो है राइटिंग एबिलिटी से रिलेटेड डाल देगा और उसी में जो ट्रांसलेशन वगैरह है, ट्रांसलेशन वगैरह है वो उसमें डाल देगा, ठीक है। तो ये पाँच से दस नंबर इसमें रहने वाले हैं, ठीक। इसके जो हिंदी और इंग्लिश के दस नंबर, पाँच पाँच नंबर इनके हिंदी और इंग्लिश के वेटेज हम मान के चल रहे हैं जो एग्जाम्स में आएगा। आगे हमारा जो टोटल अभी तक हुआ हमारा दस रीजनिंग का हो गया, दस आपका जर्नल अवेयरनेस का, आठ प्लस दो क्वांट भी दस हो गया आपका, हिंदी और इंग्लिश पाँच पाँच दस आपके दो हो गए, तो ये चालीस नंबर होगा। बचे हुए तीस नंबर वो कहाँ से आपके पूछने की संभावना है, तो ये पूछने की संभावना यहाँ से जो पूछेगा इकोनॉमिक्स एंड गवर्नेंस से, इकोनॉमिक्स और गवर्नेंस वगैरह है जो आपकी, उसके टॉपिक यहाँ सब टॉपिक्स इसमें दिए हुए हैं। ये टॉपिक एक बार हम देख लेते हैं। सीएजी से रिलेटेड पूछेगा, जो कंट्रो कंट्रोलर जो आपका और ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, उसकी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेंगे सीएजी के, कैग की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वगैरह है वो क्या रहने वाली है, और जो आपका फाइनेंस कमीशन है उसके रोल एंड फंक्शंस क्या हैं, ठीक है। माइक्रो इकोनॉमिक्स वगैरह है, इकोनॉमिक्स इंट्रोडक्शन है उसका, डेफिनेशन स्कोप है, नेचर क्या है उसका, वो क्वेश्चन इसमें डाल रखे हैं। डिमांड एंड सप्लाई क्या है, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है, प्रोडक्शन एंड कॉस्ट क्या है, मार्केट एंड प्राइस जो डिफरेंट मार्केट्स में जैसे मोनोपोलिस्टिक मोनोपोली है तो उस चीज़ के ऊपर है क्वेश्चन से पूछे जाएंगे। ये आपका जो डिफ़िकल्टी लेवल रहेगी ये जो आपकी सी जो है ग्रेजुएट लेवल की आपकी रहेगी, ग्रेजुएशन लेवल की आपकी रहेगी, ठीक है। हरियाणा इकोनॉमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन हैं आपके पूछे जाएंगे। बेसिक इकोनॉमिक्स आपकी पहले उसमें आपके पूछ सकते पूछी जा चुकी है, लेकिन ये डीप में थोड़ा सा पूछेगा हरियाणा इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, ठीक है। आ, तो इसमें क्या आएगा, इकोनॉमिक्स में जो सिलेबस दिया है ये आएगा, इनकम पॉपुलेशन से रिलेटेड है, इंस्पेक्शन जो सेक्स रेशियो है, जो क्रॉपिंग पैटर्न है, role of agriculture in Haryana economy है, और जो आपका क्रॉप इंश्योरेंस वगैरह है, एग्रीकल्चर क्रेडिट है, फाइनेंस वगैरह है, नाबार्ड है, जो जो इंस्टीट्यूशनल हमारे यहाँ पे चली हुई है, नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्स हैं, जैसे नाबार्ड है, एमएसएमई जो चली हुई है जो आपकी वो है, एफेड है, H S I I D C है, और इनकी ऑब्जेक्टिव्स वगैरह है, जो बजट आता है, बजट के ऑब्जेक्टिव्स पॉलिसी क्या है, उनकी सोर्स ऑफ रेवेन्यू क्या है, इनकी इसकी यूटिलाइजेशन वगैरह क्या है, तो इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन हैं इसमें पूछे जाएंगे। रूरल मार्केटिंग है, रूरल मार्केटिंग में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मीनिंग, नेचर, करेक्टरिस्टिक क्या है, आ, किसकी सोशियो जो कल्चर, इकोनॉमिक्स, डेमोग्राफिक, टेक्नोलॉजी है, एनवायरमेंटल फैक्टर क्या है इफेक्ट करते हैं रूरल मार्केटिंग को, आ, जो है प्रॉब्लम क्या रहती है रूरल मार्केटिंग में, क्या स्ट्रेटेजी रूरल मार्केटिंग में रहती है। तो ये जो क्वेश्चन से रिलेटेड रहेगा, ग्राम सचिव से रिलेटेड महत्वपूर्ण है। तो जो ग्राम सचिव वाले हैं, अगर वेटेज इनमें से भी टॉपिक्स में से अगर देने लग जाएं तो इसमें ज़्यादा जो ग्राम सचिव वगैरह हैं, पटवारी वगैरह जो ग्राम से गांव से रिलेटेड ज़्यादा रहते हैं, तो उनके रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड उनसे में ज़्यादा इनमें पूछने के आसार हैं। तो इनमें प्रेफरेंस आप जो जिस टॉपिक से रिलेटेड दे रहे हैं, देखिए जो आप जैसे ग्राम सचिव के रिलेटेड आप दे रहे हैं तो रूरल मार्केटिंग के ऊपर आप ज़्यादा फोकस करें। अगर वेटेज भी अगर में से बढ़ानी होगी, अगर क्योंकि इसमें 20 नंबर जो हम मान के चल रहे हैं, इसमें 20 नंबर क्वेश्चन हैं इकोनॉमिक्स और गवर्नेंस से आएंगे, जो इन सेक्शन है जो 20 क्वेश्चन। अगर वेटेज अगर इनमें से बढ़ाएगा तो वेटेज देखिए इसमें से एक क्वेश्चन, इसमें से एक क्वेश्चन, इसमें से, तो इनमें ऐसे क्वेश्चन हम डाल मान सकते हैं। तो जो ज़्यादा उसमें हम वेटेज डालेंगे जैसे ग्राम सचिव वगैरह का, तो इसमें रूरल मार्केटिंग से रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चन पूछने की संभावना। फंडामेंटल ऑफ इंश्योरेंस वगैरह है, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, कैंसिलेशन ऑफ लाइसेंस वगैरह है, मेराइन इंश्योरेंस है, एक्सीडेंट और मोटर इंश्योरेंस है, फार्म फार्म क्रॉप इंश्योरेंस है, इंश्योरेंस इंटरमीडिएट रोल है उसके एजेंट्स के, तो ये क्वेश्चन हैं इसमें डाले जाएंगे फंडामेंटल ऑफ इंश्योरेंस वगैरह के। जो लास्ट का सेक्शन हमारा बचता है environment study and disaster management, तो ये पटवारी से रिलेटेड जो फोकस रहेगा, आप ज़्यादा जिनको ज़्यादा फोकस करने की आवश्यकता है वो इसमें पटवारी वालों को ज़्यादा इसमें फोकस करने वाली है। तो इनमें जो जिससे रिलेटेड ज़्यादा आपका संबंधित है उस पर ज़्यादा आप फोकस करें, जो प्रेफरेंस है उस ज़्यादा सब टॉपिक तो सारे पढ़ने हैं क्योंकि कॉमन सिलेबस बना रखा है तो सभी के क्वेश्चंस में आने वाले हैं। तो इसमें जो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, पहले वाले में दस बीस थे, इसमें दस हम वेटेज इसमें दे रहे हैं। तो इसमें क्या क्या पूछेगा, तो इसमें पूछने पूछेगा वाटर रिसोर्स है, फॉरेस्ट रिसोर्स है, जो एनवायरमेंटल स्टडीज से रिलेटेड है, फूड रिसोर्स है, इकोसिस्टम है, जो आपका डेजर्ट इकोसिस्टम है, ग्रासलैंड इकोसिस्टम है, डाइवर्सिटी बायोडाइवर्सिटी ये है क्या है, थ्रेट क्या है बायोडाइवर्सिटी के, मेराइन पॉपुलेशन पोल्यूशन है, पोल्यूशन से रिलेटेड है, उनको कंट्रोल कैसे करते हैं, एनवायरमेंटल एथिक्स क्या है, वेस्ट लैंड क्या है, वेस्ट प्रोडक्ट मैनेजमेंट क्या है, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट क्या है, prevention and control of pollution है, एक्ट वाटर है, जो है prevention of control of pollution एक्ट है, वाइल्ड लाइफ है, प्रोटेक्शन एक्ट है, पब्लिक अवेयरनेस से रिलेटेड है, ह्यूमन जो पॉपुलेशन है उससे रिलेटेड है, तो ये क्वेश्चन है, इनमें प्रेफरेंस दी जाएगी। डिजास्टर मैनेजमेंट है जिसमें नेचुरल डिजास्टर है, क्लाइमेट चेंज है, मैन मेड डिजास्टर है, डिजास्टर मैनेजमेंट है, इंटरनेशनल स्ट्रेटेजी है, नेशनल स्ट्रेटेजी जो मैनेजमेंट फ्रेमवर्क है एन डी एम एफ, उससे रिलेटेड एन जी ओज वगैरह जो चले हैं अपने यहाँ पे, आर्म्ड फोर्सेज जो रिस्पॉन्स होता है डिजास्टर मैनेजमेंट में कि भी कितनी जल्दी जो होता है वो रिस्पॉन्स हो रहा है, पुलिस पुलिस का क्या होता है, अदर ऑर्गेनाइजेशन का क्या रिस्पॉन्स रहता है वो इसमें आएगा। लोकल जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसका रोल है इसमें आएगा। सेंट्रल स्टेट का जो डिस्ट्रिक्ट एंड लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है कम्युनिटी का, उनका क्या रोल है डिजास्टर मैनेजमेंट में, वो इसमें क्वेश्चन है पूछे जाएंगे। तो ये वेटेज हमने बता दिया आपको, एक बार दोबारा से रिकैप कर देते हैं। जो वेटेज रहने वाली रीजनिंग है दस है, जनरल अवेयरनेस दस है, क्वांट के दस है, हिंदी इंग्लिश दोनों दस है, इको एंड गवर्नेंस बीस है, एनवायरनमेंट एंड डिजास्टर मैनेजमेंट आठ प्लस दो है, दस नंबर इसके रहने वाले हैं, तो सत्तर नंबर ये आपके हो गए। तो इन्होंने साफ साफ यहाँ पे लिखा कि जो पार्ट सी है यानी कि क्वांट है वो दसवीं स्टैंडर्ड का आपका टेंथ स्टैंडर्ड का होगा, और बाकी के बाकी A B D E and F है जो ये आपके किसके रहेंगे, ये ग्रेजुएशन के रहेंगे, जो आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन है उस लेवल के आपके पूछे जाएंगे क्वेश्चन। तो आप उसी के अनुसार उसी के हिसाब से आप तैयारी अपनी करें। जो वेटेज वगैरह थोड़ा ऊपर नीचे है हो सकता है इन्होंने, और जो तीस नंबर ये सभी का कॉमन है, और ये जो बीस नंबर ये आप पहले पढ़ चुके हैं वही आएगा, उसी को एक बार रिवाइज कर लीजिए। बाकी जो फोकस आपको करने की आवश्यकता है, दस नंबर कंप्यूटर के आपने पहले भी पढ़े होंगे, कंप्यूटर आपकी तैयारी कर ली है आपने, तो ज़्यादा फोकस आप सत्तर नंबर पे आप करें, यही आपका सिलेक्शन दिलाएगा। ठीक है, ये बीस नंबर तो आप सभी ने पढ़ रखे हैं जिन्होंने पहला पेपर दे रखा है। तो ये आपका जो पेपर रहने वाला ग्राम सचिव पटवारी वगैरह है, जो सुपरवाइजर वगैरह है, वो उनके लिए रहने वाला है। अगर आपकी कोई क्यूरी है इससे रिलेटेड तो आप हमें पूछ सकते हैं। Thanks for watching video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।